सो हेलो गाइज, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं वृद्धा पेंशन योजना से रिलेटेड। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता होगा कि pension जो है वो उन सब मजदूरों को मिलता है जिनका 60 वर्ष से अधिक उम्र हो जाता है, उन लोगों को pension का योजना का लाभ दिया जाता है। लेकिन दोस्तों इसको लेकर के और काफ़ी ज़्यादा हड़कंप मचा हुआ है। आप सबको पता होगा कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़पेपर में आ रहा था कि जिन किसान भाइयों का 50 वर्ष से अधिक उम्र हो गया है तो वो अब pension योजना का लाभ ले सकते हैं, उनका भी अब pension मिलेगा। तो जी हाँ दोस्तों, ये सही बात है। आज, आज ही की डेट में चीफ मिनिस्टर की तरफ से एक ऑफिशियल ट्विटर आईडी पे ट्वीट किया गया है, न्यूज़पेपर भी उसमें जारी किया गया है और उसमें साफ साफ बताया गया है कि वैसे मजदूर, वैसे पुरुष और वैसे महिला जिनका 50 वर्ष से अधिक आयु हो चुका है तो वो अब pension योजना का लाभ ले सकते हैं। उनका भी अब हर एक मंथ एक हज़ार रुपया करके pension योजना का लाभ दिया जाएगा। तो इसको लेकर के ऑफिशियल ट्विटर आईडी पे क्या कुछ ट्वीट किया गया है, सब कुछ बताया गया है कि कौन कौन किसान भाइयों का pension योजना का लाभ मिलेगा और दोस्तों pension योजना का जो फॉर्म है वो कब से कब तक भरा जाएगा और किस माध्यम से आप लोगों का जो फॉर्म है उसको भरा जाएगा। तो इसको लेकर के सब कुछ आप लोगों को इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दें, ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब भी मैं अपने चैनल पर अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पे और आप लोगों को दिखाता हूं कि जो pension योजना से रिलेटेड एक न्यूज़ पेपर में न्यूज नोटिस को जारी किया गया है, ऑफिशियल ट्विटर पे क्या कुछ बताया गया है। आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा।
तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मैं अभी चंपई सोरेन का जो ऑफिशियल ट्विटर आईडी है, जो कि यहाँ पर देखते हैं office of chief minister Jharkhand, मुख्यमंत्री का जो ऑफिशियल ट्विटर आईडी है, मैं इसी ट्विटर आईडी पर विजिट हूँ। और आप जैसे ही इस ट्विटर आईडी पे आते हैं और नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर आपको एक पोस्ट देखने को मिलेगा, जो कि आपका pension योजना से रिलेटेड पहले मिलता था साठ साल होने के बाद ही आपका pension हर मंथ एक हज़ार रुपया, लेकिन दोस्तों उस एज को हटा करके और पचास वर्ष कर दिया गया है, यानी कि जिन महिलाओं का पचास साल हो गया है तो उनको अब pension का लाभ मिल सकता है, वो लोग pension का लाभ ले सकते हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर जो पोस्ट किया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं chief minister of Jharkhand office, यहाँ पर देख सकते हैं आपकी सरकार का निर्णय। इसके बाद यहाँ पर नीचे में देख सकते हैं एस टी एस सी और सभी महिलाओं को पचास वर्ष की उम्र में मिलेगा pension. यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों साफ साफ लिखा हुआ है कि एस सी और एस टी का और इसके साथ ही साथ सभी महिलाओं का पचास साल हो गया है तो उन लोगों का pension मिलेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे में देख सकते हैं एक पोस्ट किया गया है जो कि यहाँ पर न्यूज़पेपर का पोस्ट है और इस न्यूज़पेपर में क्या कुछ लिखा हुआ है चलिए आप लोगों को बारीकी से सब कुछ पढ़ करके और बता दे रहा हूँ, समझा दे रहा हूँ। जो न्यूज़पेपर में यहाँ पर एक पोस्ट किया गया है, यही पोस्ट में क्या कुछ लिखा हुआ है, जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं सबसे फर्स्ट में हेडलाइन में लिखा हुआ है राज्य भर में बीस से अधिक अभियान पचास वर्ष से ऊपर की सभी महिलाओं को pension. यानी कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं राज्य भर में 20 से अधिक अभियान चलाया गया है, जो कि 50 वर्ष से ऊपर जितने भी महिलाएं हैं सभी महिलाओं का pension होगा। इसके बाद यहाँ पर नीचे में क्या कुछ डिटेल्स लिखा हुआ है यहाँ पर आप लोगों को पढ़ करके बता दे रहा हूँ। यहाँ पर देखते हैं राज्य सरकार ने वृद्धा pension के लिए उम्र सीमा 60 से 50 वर्ष करने की आयोजना लागू कर दी है। योजना के तहत राज्य के 50 वर्ष की सभी अधिक महिलाओं और 50 वर्ष के एस सी एस टी पुरुषों को एक हज़ार रुपये प्रति माह pension दी जानी है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि पहले जो pension मिलता था वो 60 साल से मिलता था, लेकिन अब 50 वर्ष से जितने भी अधिक के महिला हैं सभी महिलाओं को pension दी जाएगी। और इसके साथ ही साथ एससी और एसटी का जितने भी पुरुष लोग हैं उन लोगों को 50 वर्ष से अधिक का pension दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर अगर आप जनरल से हैं, ओबीसी से हैं और आप पुरुष हैं तो आपको 50 वर्ष पर नहीं मिलेगा, आपको 60 वर्ष ही आ, करना पड़ेगा, इसके बाद ही आपको pension मिलेगा। लेकिन अगर आप महिला हैं और आपका 50 वर्ष हो गया है तो आप लोगों का जो pension है वो दी जाएगी प्रति माह एक हज़ार रुपये। यानी कि दोस्तों यहाँ पर नीचे में और बाकी लिखा हुआ है इस योजना को सरकार अभियान चलाकर लागू करेगी, यानी कि ये योजना को सरकार लागू करेगी। इसके बाद यहाँ पर 20 से 22 फरवरी तक राज्य भर के गांव और शहरों में अभियान चलाया जाएगा। यानी कि दोस्तों 20 फरवरी से 22 फरवरी के बीच इसका अभियान चलाया जाएगा और आपके गांव में ही आकर के और इसका जो फॉर्म है उसको फिलअप किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर गांव के पंचायत और वार्ड में शिविर लगाए जाएंगे, यानी कि दोस्तों कैंप लगाया जाएगा आपके ही गांव में, आपके ही पंचायत में और ग्राम पंचायत में एक कैंप लगाया जाएगा। और उस कैंप में इस योजना में गड़बड़ी केंद्रों के लिए बीएलओ को शामिल किया जाएगा। इसको लेकर विभाग ने 19 फरवरी तक राज्य भर में जागरूकता अभियान चलाएगी। यानी कि दोस्तों आज हो रहा है 18 फरवरी और कल राज्य भर में हर जगह इसका अभियान चलाया जाएगा, जागरूकता अभियान, कि आपके ही ग्राम पंचायत में एक कैंप लगाया जाएगा और वहां पर आपको pension से रिलेटेड सब कुछ काम को किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लगाया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है शिविर में लोगों से आवेदन प्राप्त किए जाएंगे, यानी कि दोस्तों और इसके बाद मतलब वहाँ पर कैंप जो लगेगा उसमें आवेदन जिनका पचास वर्ष से अधिक हो गया है तो उन लोगों का एक फॉर्म फिलअप किया जाएगा, वहाँ पर आवेदन को जमा किए जाएंगे। इसके बाद मतदाता सूची से बीएलओ नामों को मिलाकर आवश्यकता कागजात लेकर सूचीबद्ध करेंगे। यानी कि दोस्तों बीएलओ जो होते हैं आपके ही गांव के एक बीएलओ होते हैं और वहीं से एक सूची निकाली जाएगी और मतदाता सूची, और उसी मतदाता सूची से नाम मिलाकर आपका जो कागजात कार्य है उसको किया जाएगा। इसके साथ ही शिविर से प्राप्त आवेदन को प्रखंड व अंचल कार्यालय में पोर्टल पर दर्ज और स्वीकृति किया जाएगा। यानी कि दोस्तों आपके ग्राम पंचायत में जो कैंप लगेगा वहां पर आपको जो होता है मतदाता सूची, उस मतदाता सूची से बीएलओ के द्वारा नाम मिलाया जाएगा और उसमें अगर आपका नाम रहेगा तो ही आपका जो फॉर्म है उसको जमा किया जाएगा। और जमा करने के बाद यहाँ पर आपके ही जो अंचल होते हैं, प्रखंड अंचल कार्यालय जो आपका ब्लॉक होता है, वहाँ पर पोर्टल के द्वारा इसका जो फॉर्म है उसको ऑनलाइन किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं छब्बीस फरवरी तक प्रखंड व अंचल में यह काम पूरा करना है। यानी दोस्तों आपके ग्राम पंचायत में 20 से 22 फरवरी के बीच आपके ग्राम पंचायत में कैंप लगेगा और वहाँ पर आप लोगों का आवेदन है उसको जमा किया जाएगा। और इसके बाद आपके जो ब्लॉक होते हैं वहाँ पर प्रखंड व अंचल में जो काम है इसका 26 फरवरी तक कंप्लीट कर दिया जाएगा। इसके बाद मुख्यालय स्तर पर इस अभियान की मॉनिटरिंग होगी। यानी कि दोस्तों यहाँ पर इसका जो अभियान है उसका मुख्यालय स्तर पर मॉनिटरिंग किया जाएगा, जांच किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर में एक हेडलाइन में लिखा हुआ है जो कि यहाँ पर 50 वर्ष से ऊपर के सभी एस सी एस टी पुरुषों को भी pension. यानी कि दोस्तों अगर आप ओबीसी और जनरल को छोड़ करके और एस सी एस टी से आते हैं तो आपका अगर 50 वर्ष हो गया है तो भी आप pension का लाभ ले सकते हैं। इसके बाद साथ में यहाँ पर पहले 60 वर्ष के लोगों को ही मिल रही थी वृद्धा pension, ये तो बात सही है। इसके बाद यहाँ पर साथ में इधर एक साइड लिखा हुआ है जाति प्रमाण पत्र के लिए अलग स्टॉल लगेंगे। यानी कि दोस्तों अगर आपका जाति प्रमाण पत्र है, अगर आप एस सी एस टी से आते हैं और तो आपको जाति प्रमाण पत्र लगेगा। और ये जाति प्रमाण पत्र लगने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, 20 फरवरी से 22 फरवरी तक वृद्धा pension के लिए लगे लगने वाले शिविर के पास ही जाति प्रमाण पत्र बनाने की प्रक्रिया होगी। यानी कि दोस्तों अगर आप एस सी एस टी से आते हैं और आपका जाति प्रमाण पत्र नहीं है तो जब आपके ग्राम पंचायत में कैंप लगेगा 20 से 22 फरवरी के बीच तो वहीं पर आपका जाति प्रमाण पत्र बनाया जाएगा, ऑनलाइन किया जाएगा। इसके साथ यहाँ पर इसके आवेदन के लिए अलग इंस्टॉलमेंट लगाए जाएंगे। और इसके बाद यहाँ पर इस अभियान के तहत आवेदकों को रसीद भी दी जाएगी। यानी कि जैसे ही इसका जाति प्रमाण पत्र आपका ऑनलाइन हो जाता है तो ऑनलाइन करने के बाद आपको एक रसीद मिलेगा जिससे आपका एप्लीकेशन रिसिप्ट मिलेगा, उससे आप अपना जाति प्रमाण पत्र को चेक कर सकते हैं स्टेटस कि आपका जो जाति प्रमाण पत्र है वो बना या नहीं बना।
तो दोस्तों यही था pension योजना से रिलेटेड एक छोटा सा न्यूज अपडेट। और आप सबको पता चल गया होगा कि एस सी एस टी कास्ट से अगर आप हैं और आप पुरुष या महिला कोई भी हैं, आपका 50 वर्ष हो गया है तो आप अब pension योजना का लाभ है उसको ले सकते हैं। और इसके अलावा वैसे जिनका जनरल और ओबीसी का कास्ट है और वो पुरुष हैं तो उन लोगों को 60 वर्ष पे ही pension योजना का लाभ मिलेगा। वैसे मजदूरों को जिनका जनरल और ओबीसी है वैसे मजदूर को 60 साल के बाद ही मिलेगा, उन लोगों को 50 वर्ष के बाद नहीं मिलेगा। तो इसको लेकर के साफ साफ इस न्यूज़पेपर में और ट्विटर आईडी पे बताया गया है और सब कुछ समझ में आप लोगों का आ गया होगा। और आपके ही ग्राम पंचायत में 20 फरवरी से 22 फरवरी के बीच कैंप लगेगा और वहां पर जाकर के और आप अपना आवेदन को जमा कर सकते हैं। और आवेदन को जमा करने के लिए आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट को अटैच करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट को आपको लगाना है, इस पर मैं जल्द ही वीडियो बना करके और इस चैनल पर अपलोड करने वाला हूँ।
तो इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लीजिए और इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दें, ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब भी मैं अपने चैनल पर अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस आप लोगों को यही बताने वाला था। मिलते हैं फिर किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thank you, thanks for this video. तब तक के लिए बाय बाय।